हम शान से निकाल कर चले थे तिरंगा को, अपनी जान दे देंगे तिरंगा के लिए। ये बात न फैलाई जाए कि किसान राष्ट्र विरोधी है।
और इस वक्त मैं Ghazipur Border पर मौजूद हूं। यहाँ पर किसान हैं और लगातार वो यहाँ पर जुटे हुए हैं, लेकिन अब दिल्ली पुलिस की टीम जो है वो यहाँ पर पहुंच चुकी है और दिल्ली पुलिस की टीम ने जो है नोटिस यहाँ पर चस्पा कर दिया है। मैं वो तस्वीर आपको दिखा रहा हूं जिसमें तीन दिन का समय दिया है। जो भी मार्च के दौरान रूट तोड़े गए थे, जवानों पर ट्रैक्टर चढ़ाए गए थे, उसके बाद आप देख सकते हैं कि यहाँ पर नोटिस चिपकाया गया है और इस नोटिस के जरिए कहा गया है कि तीन दिन का वक्त दिया जा रहा है और लिखित में आपको जवाब देना होगा। ये देखिए, छब्बीस जनवरी को किसान ट्रैक्टर रैली के दौरान जो भी कुछ हुआ था उसमें क्या कुछ हुआ था, एक एक पॉइंट्स लिखकर दिल्ली पुलिस ने दिया है और दिल्ली पुलिस ने तीन दिन के अंदर ये जवाब मांगा है। आपको बता दूं कि ये इस वक्त जो Ghazipur Border है, ये वो तस्वीर है। यहाँ पर हर कोई इस नोटिस को यहाँ पर पढ़ रहा है क्योंकि दिल्ली पुलिस की टीम अभी अभी आई थी। हमारे कैमरे में कैद वो तस्वीरें हैं। उधर Rakesh Tikait है जो मीडिया से बात कर रहे थे, लेकिन अचानक पूरी मीडिया को बाहर निकाला गया और अब जो है वो नोटिस का जवाब देने की तैयारी करेगी। हालांकि अभी जो डायलॉग हो रहा है वो लिखित रूप में हो रहा है और उसके बाद देखना होगा क्योंकि सैंतीस किसान नेताओं पर केस दर्ज हो चुके हैं। अब देखना होगा आगे की क्या रणनीति किसान नेताओं की। जब Rakesh Tikait से हमने बात की तो उन्होंने साफ तौर पर कहा कि हम यहां पर लगातार डटे रहेंगे। और ये तस्वीरें जो हैं ये इस वक्त Ghazipur Border की है, जहां पर किसान अभी भी धरने पर बैठे हैं अपनी मांगों को लेकर। दिल्ली पुलिस ने नोटिस दिया है, लिहाजा Ghazipur Border पर मौजूद है। हम लगातार वो तस्वीरें दिखा रहे हैं। कुछ किसान भी हमारे साथ हैं, उनसे बातचीत करते हैं। आपने नोटिस वो देखा, तीन दिन के अंदर जवाब मांगा है कि आखिरकार जिस तरीके से ट्रैक्टर रैली के दौरान जो उड़दंग मचाया गया, जो लगातार जवानों पर ट्रैक्टर चढ़ाए गए, दिल्ली पुलिस ने वो लिखित में जवाब मांगा है। क्या जवाब देने के लिए पूरी तरह से तैयार हैं और क्या नोटिस के बाद अब किसान भी यहां से कुछ जाएंगे या अभी भी डटे रहेंगे?
ना, किसान तो यहीं डटे रहेंगे, जवाब भी देंगे कि भाई हमारे ट्रैक्टर नहीं थे या हम नेता नहीं थे, वो सिद्धू पिद्दू जो को और सरकार के जो मिले जुले चेला थे वे थे। तो हम तो यहाँ किसान धरने पे बैठा, धरने पे बैठा रहेगा, इतना हमारे तीनों कानून कानून वापसी नहीं होंगे इतने हम धरने पे बैठे रहेंगे।
जो बाकी जगह थी जैसे बागपत से वहां से खाली करा दिया और कल रात भी बहुत भारी संख्या में यहाँ पे पुलिस आई थी और आपको बताएं कि लाइट भी यहाँ से काट दी गई है जिस तरह के, तो कैसा माहौल था कल रात को और अब पुलिस सुबह सुबह फिर आ चुकी है?
हमारी तरफ से कोई माहौल नहीं है। हमारा न ये चाह रहे हैं कि ये डर जाएं, हम डरने वाले हैं नहीं, हम बाबा टिकैत के सिपाही हैं। और ये सोच रहे होंगे छोटे से न उन्हें हटा के चले आए, यहाँ से हटाना बड़ा मुश्किल है इनने। ये जो कह रहे हैं कि ट्रैक्टर चढ़ाए, बैरिकेटिंग तोड़ी, बैरिकेटिंग तोड़ी गई पुलिस की लापरवाही से। पुलिस ने बैरिकेटिंग वहां लगाई जो हमें रूट दिए गए थे, उसमें बैरिकेटिंग लगाई। जो सीधा जाने के लिए रास्ता था उसमें बैरिकेटिंग नहीं थी। पुलिस की मिली भगत से सारा काम हुआ। जो बीजेपी बीजेपी वाला है वो सिद्धू क्या नाम है उसका, उसको क्यों नहीं पकड़ रहे हैं? जब उसकी बात आ रही थी कि भाई इन्होंने झंडा लगा दिया खालिस्तान का, तब पता लगा कि वो वो निशान साहब का झंडा था और वो उसने लगाया था बीजेपी वालों ने, तब कोई नहीं बोल रहा, सब ड्रामेबाजी कर रहे हैं।
सब वो गोदी मीडिया साले बकवास कर रही है खाम खाम की। यहाँ से किसान न जावे अपने मांगन बैठने बैठे। हमारे जान है तिरंगा, हम शान से निकाल कर चले थे तिरंगा को, अपनी जान दे देंगे तिरंगा के लिए। ये बात न फैलाई जाए कि भाई किसान राष्ट्र विरोधी है, विरोधी नहीं है, हम देशभक्त हैं और अपने कानून को वापस करवाने के लिए आए हैं यहाँ, अपने अधिकारों के लिए आए हैं हम। हम किसी और चीज से लेकर ना आए हैं। ये क्या सोच रहे हैं पंजाब अलग कर देंगे देश तू? क्या सोच रहे हैं ये? दिमाग से निकाल दे बात है। पंजाब अलग नहीं है। ये चाल चल के अपनी राजनीतिक वहां मामले बनाकर जैसे मंदसौर को इनने आंदोलन खत्म कर दिया, जैसे हमारे 2018 में आंदोलन ने खत्म करा, ऐसे न सोचे। हमें पता थी ये ऐसे ही करेंगे, लेकिन हम भ्रम में रह गए कि हमारी सरकार है ये ऐसा नहीं करेगी। हम अपनी समझ के चले गए।
लेकिन आपको लगता है कि जो आंदोलन बहुत ज्यादा प्रेशर सरकार पर बना रहा था पिछले दो महीने में, जिस तरीके से शांतिपूर्ण तरीके से जो आंदोलन हुआ, वो कहीं ना कहीं चूक कुछ हुई या या उसको सही से लीड नहीं कर पाए कि जिस जिस रूट से जाना था उससे जाना था और भटक गया कहीं, और इससे बहुत बड़ी चोट इस आंदोलन को पहुंची है?
भाई हम राजनीतिक आदमी नहीं, हम किसान हैं, सीधे साले गांव से आए हैं। हमें हमने तो लाल किले ने देखो भीतर बढ़कर आज तक भी, हम यहीं पास के रहने वाले, हमने आज तक लाल किले ने बढ़कर देखो, और वहां ऐसे बढ़े जा रहे लोग जैसे रोज घूम रहे हो। क्या चक्कर है, यानी दिखा रखे हैं उन्होंने मामला। उनके लिए पुलिस ने सारे बैरिकेडिंग हटा दिए। जो जिन संगठनों ने कॉल की थी कि हम आएंगे ट्रैक्टर रैली लेकर के, उसके लिए बैरिकेडिंग लगा दी। ये कौन सा मतलब है जो लोग वैसे जा रहे थे?
उन्होंने रूट दिए थे ना, वो रूट ही पलट दिए थे।
मैं बता रहा हूं भैया, रूट तो उन्होंने नहीं पलटे, रूट तो इन्होंने पलटवाए, हटवा दिए। वो तो रूट पे तो इन्होंने जो हमें रूट दिए थे उन्होंने बैरिकेडिंग की थी इन्होंने। हमारे लोगों पर चलते हुए पे जो परेड कर रहे थे उन पे भी इन्होंने गोले दागे, वो कोई नहीं दिखा रहा। उस बात कोई बात नहीं है।
आप ये मान रहे कि वो किसान संगठन के लोग नहीं थे, कोई बाहरी लोग थे?
वो बाहरी लोग थे, मीडिया को भी पता है, पुलिस को भी पता है, सरकार को भी पता है, खुद बीजेपी के सांसद भी अब इस बात को कहने लगे हैं, बीजेपी के लोग भी इस बात को कहने लगे हैं। रही बात उसकी समझने की या गलती कर दी हमने, हम राजनीतिक लोग नहीं थे भैया, हम इनकी चालों को नहीं समझ पाए। हम तो अपने मांगने लेके बैठे, हम तो सीधे सीधे चल रहे हैं
अच्छा, जैसे बार बार पुलिस आ रही है, रात को भी पुलिस आई और अब सुबह फिर से अब यहाँ नोटिस देके, रात को तो बड़े बड़े ऑफिसर भी आए थे। क्या अब कुछ किसानों में कुछ भय का माहौल भी है कि ये लगातार पुलिस जो आ रही है?
भाई। ऐसा सुनो, हम तो ये कह रहे हैं ये पूरे देश के किसानों पर मुकदमा दर्ज कर दे। हम कद मना कर रहे हैं, हम यहाँ से डरा रहे हैं, हम न डर कहीं भी, हम न डरने वाले। हम डरते तो यहाँ कहीं को आके बैठते, कत्ते भी तो जावे ही ना हम यहाँ से, हटे ही नहीं, हमें हटा दो। हमने तो पहले दिन करके गोली मार दो, हटा दो हमें, बात खत्म करो। हमें वो क्यों कर रहे हैं ये? इन्हें में पर दूसरे आदमी बुला करके और हमारे भाई पर हथियार चलवा दिए, हमारे भाई पे करवा दिए इनने प्रायोजित करके। हमें दुख नहीं है क्या इसने, इन्होंने हमारे भाई पिटवा दिए वहां।
हमारे पुलिस वाले हमारे भाई नहीं है क्या हो, हमारे रिश्तेदार नहीं है क्या हो, जिन पे इन्होंने हमला करवा दिया? इन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता, इनके सूखी सूरत।
कोई फर्क नहीं पड़ता। तो साफ तौर पर देखा, जैसे नोटिस आया तो उन्होंने कहा जवाब दिया जाएगा, लेकिन हम नहीं थे, कोई और लोग थे, सरकार उन पर कार्रवाई करे। इस तरह की बात यहाँ पर गाजीपुर में मौजूद किसान जो हैं वो लगातार कह रहे हैं। पल पल की अपडेट्स यहां से आपको देते रहेंगे। जुड़े रहिए Headlines India के साथ। नमस्कार।